लखनऊ में सीएम योगी आदित्यनाथ ने मंत्रियों के साथ बैठक शुरू कर दी है। विधानसभा उपचुनाव को लेकर चर्चा हुई है। सुबह 11 बजे से सीएम आवास पर बैठक की शुरुआत हो चुकी है। उपचुनाव की तैयारियों पर चर्चा सीएम योगी ने शुरू कर दी है। यूपी में 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है। मंत्रियों से फीडबैक लिया जा रहा है। आगे की रणनीति पर भी चर्चा हो रही है। लखनऊ में आज मनाया जाएगा मुहर्रम का त्यौहार। यौम आशूरा पर आज निकलेगा भव्य जुलूस। जुलूस में शामिल होंगी सैकड़ों मातमी अंजुमनें। आज करबला के बहत्तर शहीदों की याद में मातम होगा। जुलूस की ओर से जाने वाले रास्तों को डाइवर्ट किया गया है। सुरक्षा व्यवस्था के तहत जुलूस में आज भारी फोर्स तैनात रहेगा। सीसीटीवी और ड्रोन के जरिए जुलूस की निगरानी होगी। कंट्रोल रूम से सोशल मीडिया पर पुलिस की रहेगी पैनी नजर। लखनऊ में गमजदा माहौल में निकला नौ मुहर्रम शबे आशूर का जुलूस। मजलिस के बाद निकाला गया शबे आशूरा का जुलूस। हजरत इमाम हुसैन की याद में निकाला गया जुलूस। नाजिम साहब के इमाम बाड़े से यह जुलूस निकाला गया। लोगों के साथ औरतों और बच्चों ने भी जुलूस में शिरकत की है। मुहर्रम में सुरक्षा व्यवस्था को लेकर पुलिस प्रशासन बेहद मुस्तैद है। लखनऊ में जिला पंचायत सदस्य विजय बहादुर सपा में शामिल होंगे। बड़ी खबर इस समय की, अखिलेश यादव की मौजूदगी में आज ज्वाइन करेंगे समाजवादी पार्टी। सैकड़ों प्रधानों और कार्यकर्ताओं के साथ ज्वाइन करेंगे सपा। तीन बार से लगातार जिला पंचायत सदस्य हैं विजय बहादुर। गोसाईगंज के वार्ड संख्या 24 से सदस्य हैं विजय बहादुर। लखनऊ में इंदिरा नगर के तकरोही में डबल मर्डर से हड़कंप मच गया। नाबालिग भांजे ने मामा और मामी की हत्या कर दी है। ताबड़तोड़ फायरिंग कर मामा मामी की जान लेने वाला यह भांजा बेहद निर्मम निकला। मां के साथ मामा के हो रहे विवाद के दौरान यह हत्या हुई बताई जा रही है। नाबालिग ने तमंचे से फायरिंग कर दोनों की हत्या की है। लखनऊ में मुहर्रम के जुलूस को लेकर पुराने शहर में यातायात रहेगा डाइवर्ट। महानगर और तेलीबाग में आज बदला रहेगा यातायात का रूट। जुलूस की समाप्ति तक लागू रहेगा यह डाइवर्जन। कानपुर में केस्को की टीम की छापेमारी से हड़कंप मच गया। छापेमारी कर घर से बरामद किए गए बिजली के मीटर दलाली करने वाले संविदा कर्मचारी के घर से यह बरामदगी हुई है। संविदा कर्मचारी अभिषेक के घर से हुई बड़ी बरामदगी। केस्को के जेई अधिकारियों की मिली भगत से बड़ा खेल होता था। केस्को के एमडी पीए श्रीकांत ने मौके से युवक को छोड़ा। मीटर डंप करने वाले अभिषेक को मौके से छोड़ा गया है। श्रीकांत दलाल अभिषेक जेई को बचाने में जुटे हैं। कर्मचारी घर में बिजली मीटर को नहीं कर सकता डंप। चकेरी थाना क्षेत्र के विनोबा नगर का यह पूरा मामला बताया जा रहा है। भदोही में पच्चीस पच्चीस हजार के पांच इनामी लुटेरे गिरफ्तार किए गए हैं। मुठभेड़ में पांच इनामी लुटेरे गिरफ्तार किए गए। मुठभेड़ में तीन लुटेरे गोली लगने से घायल हो गए। लूट के जेवरात तीन तमंचे और दो बाइक बरामद की गई है। सात जुलाई को सर्राफा कारोबारी से लूट की गई थी। गोपीगंज कोतवाली इलाके का यह पूरा मामला बताया जा रहा है।
गाजियाबाद में ऑनलाइन एविएटर गेम में हारे बासठ लाख रुपए कवर करने और अपने शौक को पूरा करने के लिए बंद मकानों को यह गिरोह अपना शिकार बनाया करता था। थाना सिहानी गेट पुलिस ने एक ऐसे अनोखे चोर को गिरफ्तार किया है, जिसके कब्जे से भारी मात्रा में सोने और चांदी के आभूषण और नकदी बरामद की है। पुलिस ने गिरफ्तारी के बाद प्रेस वार्ता भी की है। कानपुर में मुहर्रम के जुलूस में सड़क पर हुआ जमकर उत्पात। बताते चले, कानपुर में ताजिए के जुलूस के दौरान मारपीट हो गई। डीजे की आवाज को कम करने को लेकर हूटिंग जैसी घटना इस घटना का कारण बनी है। हूटिंग के दौरान ताजिएदारों की भीड़ ने दो लोगों को बुरी तरह पीटा है। कानपुर पूर्वी जोन के घंटाघर चौराहे के पास ये मारपीट की घटना सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रही है।